जन्डता दल्यू के राष्ट्रिय कारिकारणी की बैठक बरतमान राजनेतिक परिस्तिती में महत्वपुन है उसे कारिसूची तो राष्ट्रिय पता अधिकारी तै करेंगे लिए इतना महत्वपुन बैठक जरूर है कि जो इंडी गठबंदन के घटक दल थे खास करके 12 सीट चुनाओ जीते और एंडी ये 30 सीट चुनाओ जीता तो निश्चित रूप से हमारे लिए असाधारन उपलब्धी के प्रती मानिय मुख मंत्री पार्टी के राष्ट्रे अध्यक्ष उनको आवार व्यक्त करना साथी साथ जो हजार 25 की जो हमारी चुनावी रणनीत ह विदान सबाका उन तमाम विंदूओं पर चर्चा करके और पार्टी का सरकार में सामिल होना ये ऐसे एक महत्वपुन कारक्थ हैं जो मानिय मुख मंत्री जी पर कारिकरताओं का भरोशा और दिल उनका जीतने का प्रमान है तो निश्चित रूप से इसके प्रती आभाद करें दिल्ली टर्मिनल वन पर जो दुखत घटना हुए वो चिंता का विश्य है और हमारी उम्मीद है कि एरपोर्ट ऑथरिटी इस तमाम बिंदूओं को देखेगा कि आखिर क्या कौन से चूक हुई जिसके चलते ऐसी दुखत घटना हुई और इसको संग्यान मिलेगा प्रियंका गांधी उन्होंने करा कि दिल्ली एरपोर्ट टर्मिनल का उट घटन परदान मंतरी ने मार्च में किया था अच्छात घिर किया कैप ड्राइवर की मौतों के जबलपूर एरपोर्ट के विश्य है उगा परदान मंतरी ने पहले वह भी परदान गिर गिर गिया तो इसको राजनेतिक दुराग्रह से आप बयान देना बलकि मुद्दो के आधार पर अगर आप सरकार से जबाब मांगिएगा लेकिन आरोप तै करके जबाब मांगने की जो परंपरा है एही कारण है कि आज इंडी गटवंदन का यह हस्रुआ है यह हेमन सोरेन को है जो एकोट ने जमानत दिए जीवन के लिए वो जेल गए नहीं बलकि जेल गए भरस्टाचार के आरोप में तो नियाले ने तो भी बेल दिया है जमानत दिया है राजनीत के दामन पर जो दाग लगे हुए हैं वो उस दाग से अब तक मुक्त नहीं हुए हैं तो जनता दागदार नहीं खोशती जनता बगएर दाग का नित्रित खोशती है उपराश्पती है और रासला का सवापती जग्जी धंपर ने उनने कहा है कि आज इतिहास का है वो आज कलंकित कदी में विपक्ष के नेता खुद वेल में आगए ऐसा कभी निवर्शत तब दिया हैं देकि संसदिय कारिप्रणाली में विपक्ष के नेता मानिवर्ट अटल भिहारी बाजपई भी रहें जिनोंने राश्टिय राजनीत में एक मानक का स्थापित किया और संसदिय परंपरा के तहर्ट निश्चित उप से बेल में जाना दुखत घटना होती है और ऐसा क्रित अगर विपक्ष के नेता के द्वारा हो रहा है तो मानिय सभापती का नियमन इस देश के इतिहास का अब लोकन है और भविस्च के जो विपक्ष का रवईया है उसको आगाज भी करता है अच्छा जीस तरिक्यत से पर नाटक के सीमसी धर्णमयनों नहीं का कि इस देश का संभिधान और भीम राव अंबेदकर की बुनियात पर है और संभिधान की जो प्रस्तावना है तमाम धर्म के लोग तमाम समुदाय के लोग वही देश की मूल पूंजी है विवित्ता में इकता इसलिए ऐसे बयान देकर करके करनाटक के मुख मंत्री संभैधानिक प्रस्तावना की धजियां उलाते हैं अभी राजनीत में कोई पद पर नहीं है पूर्व केंद्रिय मंत्री है डलने टिकट देना भी उनको मुनासिव नहीं समझा तो अब बिहार की राजनीत के संदर्व में भारतिय जनता पार्टी के केंद्रिय नित्रित आदरनिय पधान मंत्री नरेंद्र मोदी जी ने लगातारिया कहा है कि मानिय नितीश कुमार जी ने विकास के जो मानक का स्थापित किये हैं वह गौर तलब है तो ऐसी स्थिति में उनके बयान का कोई नहीं नहीं है ना पद पर है ना दल में कोई सांगठनिक दाई तो है ना विधायक दल के नेता है इसलिए पुर्व केंद्रिय मंत्री का पुर्व होने का राजनेतिक पीड़ा है यह प्रविधित है ना चाहिए योजना आयोग हो अच्पा नीती आयोग हो तमाम मापदंडों पर विधार जैसे पिछडे राज जहां कहा जाता था कि आलू लालू और बालू है आज हुआ सड़क बिजली और स्वास्त की चर्चा हो रही है विकास दर के मामले में अधारबूत संग्रचना में हमारा राश्ट्रिय ओसत लगातार कायम है तो निश्चित रूप से आज बिहार के अंदर जो परिवर्तन हुआ है और दैसे पिछडे राज्यों के विकास का मालक जो हमने अस्थापित किया है वह जब 28 जिला मेरा बाल और सुखार से प्रभावित है जलवायू परिवर्तन समझूजते हैं उसके बावजूद हमने विकास की दिशा तैकी है तो आधर्णिय प्रधान मंत्री जी ने सच को कबूल किया इसके लिए आभार और धन्यवाद